और अब वक्त है आजादी का सफर में आज की कड़ी का आज 1857 के सौतंतरता संगराम की 165 वी वर्सी है विर्टिस सामराज के खिलाब पहली बार रोश की ज्वाला 10 मई 1857 को जली थी सौतंतरता की गाथा के आज के अंक में हम प्रतम सौतंतरता संगराम के सभी वी वीरों को शौतंतरता संगराम की 165 वी वर्श गाठ मना रहे हैं जो 10 मई 1857 को शुरू हुआ था सामाजिक तानेबाने को नश्ट करने कठोर लगान और भारतिय रजवारों के साथ बुरे बरताव सहित अनेक धारणाओं से उत्पन असंतोश ने लोगों को स्वतंतरता के लिए संघर्ष करने को उकसाया लेकिन संघर्ष की चिंगारी भड़कने का तातकाले कारण ग्रीज लगे कार्तूसों का इस्तेमाल था ये अफ़ा फैल गई कि उन कार्तूसों में प्रियुक्त ग्रीज में गाय और सुर की चर्बी मिलाई गई है मेरट में मई 1857 में तीसरी रेजिमेंट के 85 सिपाहियों ने चर्बी लगे इन कार्तूसों का इस्तेमाल करने से मना कर दिया इसकी वजह से उनका कोर्ट मार्शल किया गया और लंबे कारावास की सजा सुनाई गई दस मई को सिपाहियों ने अपने अधिकारियों पर गोली चला दी और साथी सिपाहियों को छोडा लिया सिपाहियों ने तुरंथ ही दिल्ली की तरफ कूच कर दिया दिल्ली पहुँचकर उन्होंने 81 वर्षिय बहादुर शाह जफर को हिंदुस्तान का शेहनशाह घोशित कर दिया शीगरी संग्राम की ज्वाला उत्तर पश्चिमी प्रांतों और आवध तक फैल गई दिल्ली हाथ से निकलना अंग्रेजों की प्रतिष्ठा के लिए बड़ा नुकसान था जल्दी स्वतंतरता संग्राम की आग पूरे उत्तरी और मध्य भारत में फैलती गई दिल्ली में बहदुर शाज जफर, लखनव में बेगम हजरत महल, कानपुर में नाना साहिब, जहांसी और ग्वालियर में लक्ष्मी बाई और तात्या टोपे, बरेली में खान बहदुर खान, प्रियाग राज और वारानसी में मौलवी लियाक अतली, और बिहार में कुमर इस्ट इंडिया कमपनी ने भी तेजी से कारिवाई की, सेना की सहायता से सितंबर के अंत तक दिल्ली पर दोबारा कभजा कर लिया गया, लेकिन स्वतंतरता संग्राम को पूरी तरह से दबाने में अंग्रेजों को लगभग एक वर्ष लगा, 20 जून 1858 को ग्वालियर में स्वतंतरता सेनानियों की पराजय के बाद ही स्वतंतरता की उस आग पर पूरी तरह सिकाब उपाया जा सका, 1857 के स्वतंतरता संग्राम ने बृटिश एस्ट इंडिया कंपनी की बुनियाद हिला दी थी, इसका बड़ा परिणाम भारत सरकार अधिनियम 1858 के रूप में सामने आया, इस कानून से भारत पर बृटिश इस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्ण हो गया, भारत पर बिटिश राज की शुरुवात हुई और प्रतेक्ष रूप से अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से भारत का शासन बिटिश सरकार के हाथों में आ गया 1857 के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ने ऐसी चिंगारी लगाई और ऐसी उर्जा का संचार किया जो मात्री भूमी को स्वतंत्र कराने के लिए अंग्रेजों से संघर्ष जारी रखने के लिए लोगों की प्रेरणा का मुख्य स्रोत बनी रही